आज के दिन हम लोग जीटिये 5 में इविल पैट्रिक को ढूडेने वाले हैं मेरे सूत्रों के कोडिंग जो पैट्रिक है वो एक फैक्टरी के अंदर छुपा हुआ है लेकिन इस लॉस सेंटोस के अंदर काफी सारे फैक्टरी हैं तो हमें बारी-بारी करके सभी में चेक करना पड़ेगा स्वागत है दोस्तों आपका एक और सुनहरे दिन में तो इसी के साथ हम लोग अपने पहले फैक्टरी पे आचुके हैं ये असल में लेश्टर का फैक्टरी है तो चलो अराम से हम लोग अपनी बाइक को यहां पे पार्क करते हैं और हाँ यार दोस्तो खतरा कहीं भी हो सकता है हमें एकदम समहल के चलना होगा ये वाली फैक्टरी काफी सालों से एकदम खाली पड़ी है तो चलो अराम से ओ माई गॉड ये तो देखने में काफी स्कियर ही लग रहा ओल राइट दोस्तो एकदम समहल के तुम लोग देख सकते हो यहां पे कितने सारे सीविंग मसीन है चलो कोई नी हम लोग अराम से इस ओफिस के अंदर चलते हैं ओके तो ये वाला जग एकदम सेफ है चलो कोई बात नी दोस्तो हम लोग फटा फट से इस सामने वाले कमरे को भी चेक कर लेते हैं एक सिकेंड ओ माई गॉड ये तो स्पीड वर्ल्ड है यार ये मर चुका है रुको यार दोस्तो हम लोग फटा फट से किसी सबूत को ढूडते हैं इसके पास काफी सारा खून है लेकिन इसके बगल में एक चाकू है यार रुको हम लोग इस चाकू को उठा लेते हैं यार दोस्तो सही में ये सब कुछ काफी ज़्यादा अजीब है तो मैं इस चाकू को लेके यहां से बाहर निकलता हूँ हो सकता है ये चाकू हमारे काम आ जाए हमें इस फैक्टरी में ज़्यादा कुछ खास तो नहीं मिला चलो कोई बात नहीं हम लोग अपने बाइक पे बैठते हैं और किसी और फैक्टरी के तरफ चलते हैं हम लोग इसी के साथ अपने सेकंड फैक्टरी पे आ चुके हैं अराम से अपने बाइक को यहां पे पार्क करते हैं ये देखो दोस्तों यहां चारो तरफ सिर्फ फैंस है मेरे ख्याल से हमें इसकी उपर से जंप करना पड़ेगा अराम से तो इस तरीके से हम लोग इस फैक्टरी के अंदर आ चुके हैं हम लोग अराम से दोस्तों इसकी ऊपर चड़ते हैं औरे यह क्या हमारे पीछे यह सब कौन है ओ भाई हम लोग यहां से भागते हैं ये तो काफी गलत सीन है लेकिन एक सेकंड वहाँ पे भी कोई है रुको यार दोस्तों मैं अपनी स्नाइपर की मदद से अच्छे से देखता हूँ औरे यार इन सब का नाम है प्लैंक टन और तुम लोग देख सकते हो ये कितने खतरनाक हैं रुको इसे सूट करते हैं बहुत सही एक सेकंड यार मेरे पास एक बहुत मस्त आइडिया है हम लोग अपने आरपीजी की मदद से इन सब को खतम करते हैं लेट्स गो निकल यहां से ओके ओके एक और बहुत सही मेरे ख्याल से हम लोग सेफ होंगे चलो यहां से जंप करते हैं अरे ओ भाई यहां पे तो तीन अभी भी जिन्दा है यह सब हम से लड़ना चाह रहें निकल ओ भाई यह सब काफी ताकतवर हैं निकल एक ओके और यार यह सब ऐसे नहीं मरने वाले अरे यार दोस्तों यह क्या मचाक है यहां पे तो और भी प्लैंक्टन आ गए है कोई बात नी मैं अपना जल्दी से मस्त वाला गन निकालता हूँ और इन्हें मारता हूँ ओ भाई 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 अराम से और मारते हैं ओके ओके यह तीनों तो काफी ताकतवर हैं बहुत हो गिया तुम लोग की नोटंकी मैं अपना सबसे ताकतवर गन निकालने जा रहा हूँ इस गन का नाम है विडो मैकार यार निकाल निकाल येस येस यार बाल बाल बचे हम लोग हमने सब को मार दिया है बहुत हो गिया दोस्तों हम लोग यहां से बाहर निकलते हैं और किसी और फैक्टरी के तरफ चलते हैं हमारी अगली फैक्टरी दोस्तो इस सामने वाले जगा पे हैं और तुम लोग देख सकते हो यह वाला लोकेशन भी काफी ज़्यादा डरावना है तुम लोग देख सकते हो यहाँ पे एक फैक्टरी है और उसके बगल में एक बहुत पुराना सा घर है चलो कोई बात नहीं हम लोग इसे थोड़ा चेक आउट करते हैं ओ मैन ये वाला घर बहुत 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 जादा पुराना है लेकिन मुझे कहीं भी इविल पैट्रिक नहीं दिख रहा है चलो हम लोग घर के अंदर चलते हैं औरे ये घर का दरवाजा तो लॉक है रुको मैं कोई और रास्ता ढुडता हूँ जिसकी मदद से हम लोग अंदर जा सकते हैं हमें इस पुराने घर में से कोई भी सबूत नहीं मिला है चलो कोई बात नहीं हम लोग अब इस बड़े वाले फैक्टरी को देखते हैं लेकिन एक सेकिंड वो क्या है यार रुको हम लोग फटा फट से देखते हैं ओ माई गॉड ये तो स्पंज बॉब है अरे यार दोस्तों ये क्या गलत सीनों गया हमारा प्यारा दोस्ती स्पंज बॉब अरे यार मर चुका है रुको यार दोस्तों हम लोग इसके भी आस पास किसी सबूत को धुडते हैं ओके अराम से इधर देखते हैं ओ हमें इसके भी बगल में एक चाकू मिला है हम लोग इसे उ स्क्विड वर्ल्ड दोनों की पास में से चाकू मिला है यार ये काफी अजीब है चलो कोई नी मैंने दोनों चाकू को रख लिया है तो हमने अच्छे से दोनों जगा पे चेक कर लिया है रुको मैं थोड़ा और सबूत को ढूडता हूँ अराम से हम लोग इधर भी देखते ह है ओ यहाँ पे कितनी मस्त कार है मैंने बहुत ढूडा लेकिन मुझे कहीं भी इविल पैट्रिक नहीं मिला है हम लोग इस कार को चोरी करते हैं और यहाँ से निकलते हैं लेकिन यार हम लोग इविल पैट्रिक को ढूडेंगे कैसे हमें सबूत के नाम पे सिर्फ दो चाकू मिला है चलो कोई बात नहीं हम लोग चल्दी से अगले factory के तरफ चलते हैं हमारी fourth factory इस सामने वाले जग़ा पे है ओमाई गॉड ये factory तो काफी बढ़ा है मेरे ख्याल से दोस्तो हमारा जो ये वाला factory है ये भी काफी सालों से abandoned है लेकिन तब भी हमें थोड़ा मारा इविल पैट्रिक इसी फैक्टरी के अंदर है लेकिन यार हम लोग वहां तक पहुचेंगे कैसे ओके मुझे देमाग से काम लेने दो और अरे येस हमारे सामने तो लैडर है यार मैंने देखा ही नहीं चलो फटा फट से इसकी उपर चड़ते हैं अब अराम से इसकी उप अराम से दोस्तो किसी को पता नहीं चलना चाहिए हम लोग अराम से इसकी उपर जंप करते हैं तुम लोग देख सकते हो कितने सारे गाल्ड है और एक सेकिंड यहाँ पे तो विंडो है लेकिन ये क्या यहाँ पे तो काफी सारे बंदे हैं हमें कुछ और करना होगा रुकव यार मुझे कुछ सोचने दो एक सिकिंड हमारे पास इश्टिकी बॉम है हम लोग अराम से इस इश्टिकी बॉम को धीरे से यहाँ पे लगाते हैं ओके ओके एक और बहुत सही किसी को पता नहीं चला है ओल राइट थ्री टू वान लेट्स गो येस यार मेरे ख्याल से हमने इन्हें मार दिया येस हमारा प्लैन तो बहुत मस्त काम किया है अरे येस ये क्या हो गिया ये सब तो हमें मारने उपर आ रहे यार ये गलत सीनों किया चल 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 भागते हैं हम लोग फटा फट से अपना गन निकालते हैं यार ये काफी गलत सीन है और अच्छे से हम लोग देखते हैं चलो यार दोस्तों तो अब हम लोग फटा फट से इविल पैट्रिक को ढुड़ते हैं अरे अरे यार ये क्या मचाक है ओ भाई ये तो हमारे सामने आगिया है अरे अरे यार हम लोग क्या करें अरे यार नहीं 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 मैं ऐसे नहीं मर सकता ओ ओ भाई ये हमारे सामने है यार इस पे गोली का कुछ भी असर नहीं हो रहा एक बार एक बार अरे नहीं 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 हमें यहां से भागना होगा यह बहुत ताकतवर है ओके ओके यहां पे जंप करते हैं लीच लीच यह मर मर यार मैं यहाँ से भागता हूँ एक सेकंड यार मेरे पास एक बहुत मस्त प्लैन है हम लोग यहाँ से जम्प कर जाते हैं अब हिम्मत है तो नीचे आके दिखा मेरे ख्याल से हमारा प्लैन काम कर गया है रुको यार दोस्तों हम लोग इसी बात का फाइदा उठा के इसकी उपर खुब सारे इश्टी की बाम फेकते हैं ओके डिसुम येस यार लेकिन इस पे कुछ भी असर नहीं हुआ अरे यार मैं क्या करूँ मैं अपना जल्दी से अग्रीनेट लॉंचर निकालता हूँ ओके ओके हिम्मत है ना तो नीचे आके दिखा यार सायद से इस पे कुछ असर हो रहा और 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 अरे अरे नहीं यार ये क्या हो गिया ये तो नीचे आकिया है ओ भाई ये गालत सीनो किया हम लोग यहां से भागते हैं मेरे ख्याल से दोस्तो मैंने अभी तक अपने इन्वेंटरी के सारे गन को ट्राई कर लिया है लेकिन एक सेकिंड हमारे पास तो स्पंज बॉब और स्क्विड वर्ल्ड का चाकू भी था रुको हम लोग फटा फट से उसे ट्राई करते हैं क्या पता दोस्तो ये कोई जादूई चाकू हो तो चलो फटा फट से इसे ट्राई करते हैं आज या मैदान में अरे यार मिस हो गया कई बात नहीं अरे यार निकल यार अरे इस पे असर हो रहा है ओके एक और एक और रुको येस मेरे ख्याल से इस पे असर हो रहा येस येस हमारा प्लैन काम कर गया और ये मर चुका है तुम लोग देख सकते हो दोस्तों ये कितना जादा खतरनाक है लेकिन आखिरकार हमने इसे मार दिया इस वीडियो के लिए बस इतना ही था तब तक के लिए पीस